मार्क्सवादी अगर मार्क्सवादी गैर मार्क्सवादी समझ में बहुत बेसिक अंतर आपको बता दें, बहुत बेसिक अंतर बता दें जो भारत एम एन रॉय में हम देखेंगे, doctor Ambedkar M N Roy, इसी बात पे विवाद होता है। भारतीय समाज की मार्क्सवादी समझ ये है कि जो गरीब है उसका एक क्लास है, जो अमीर है उसका एक क्लास है, यही तो है, ये मार्क्सवादी समझ है। लेकिन जो गैर मार्क्सवादी समझ कहती है कई बार ऐसा संभव नहीं है। कई बार तो हम देखते हैं कि एक गरीब व्यक्ति अपनी ही जाति के अमीर व्यक्ति के साथ शादी करना चाहता है, बजाय कि दूसरी गरीब जाति के साथ शादी करना चाहता है। या क्लास का फैक्टर है या कुछ और फैक्टर है? क्लास का फैक्टर इसकी व्याख्या नहीं कर पा रहा है। इसलिए कहा जाता है हर चीज़ की मार्क्सवादी व्याख्या पर्याप्त नहीं है। अगर किसी मार्क्सवादी के तरीके से देखेंगे तो बात फिर ये कही जाती है कि कोई भी हमारे ऊपर आक्रमण क्यों कर रहा था, हमारे ऊपर आक्रमण करने का महज उद्देश्य क्या था? पैसा लूटना। ये मार्क्सवादी व्याख्या है। झगड़े केवल कारण, झगड़े हो किस लिए होते हैं? आर्थिक वजहों से। ये मार्क्सवादी व्याख्या है। संभव है कि लूटने का कारण केवल अर्थ ही न हो, इसी बात पर मतांतर आता है। इसलिए समाज इतिहास की समझ कैसे की जाए? हीगल ने कहा भाई विचार पहले आते हैं, चेतना पहले आती है। मार्क्स ने कहा हीगल उल्टा खड़ा था, तो ग्रामस्की ने फिर मार्क्स को चेंज कर दिया। यदि ग्रामस्की ने ये नहीं कहा मैंने मार्क्स को चेंज किया, क्योंकि ग्रामस्की कहना था कि देखिए कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन हो बिल्कुल अलग चीज़ है, लेकिन जो हमारी परिस्थितियां हैं वो एकदम से अलग से मामला है। मार्क्स ने भी यही कहा था पूंजीवाद जहां विकसित होगा वहां साम्यवादी क्रांति आएगी। तरीका ग्रामस्की जैसा बिल्कुल नहीं था। मार्क्स ने जैसा कहा था जहां पूंजीवाद बढ़ेगा वहां सर्वहारा में असंतोष जाग जाएगा, सर्वहारा में असंतोष तो जगह ही नहीं। इसे मार्क्सवाद की मूल मान्यता ही गलत साबित हो गई। तो ग्रामस्की ने कहा कि आज पूंजीवाद ने अपना स्वरूप बदल रखा है और जब पूंजीवाद के वैचारिक स्वरूप पर जब तक हमला नहीं करेंगे बात बनेगी नहीं। यानी पूरे झगड़े का केंद्र अगर ऐसे समझा जाए कि मार्क्स और पूरे झगड़े का केंद्र आप इस तरीके से देखिए, अगर हम एक एक करके एग्जाम्पल दे दें। हीगल, हीगल ने कहा कि मान लीजिए ये समाज है, समाज है, इतिहास है, तो समाज में जो मूल निर्धारक शक्ति है वो है चेतना, वो है विचार। चेतना, विचार, यही समाज को निर्धारित करते हैं। ये भौतिक परिस्थितियों के संचालक हैं, ऐसा हीगल ने कहा। मार्क्स ने इसको बिल्कुल उल्टा।
मार्क्स ने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं होता। ये तो मार्क्स का विचार बड़ा विशेष किस्म का है, प्रैक्टिस में हमने आपको बता रखा है, लेकिन मार्क्स कह रहा है कि नहीं, जिसे हम समाज कहते हैं उसका दूसरा नाम है, आप नागरिक समाज कह लीजिए, समाज कहिए, नागरिक समाज कहिए, एक ही बात है। जैसे आप समाज कह लीजिए, नागरिक समाज कह लीजिए, और वो जो नागरिक समाज की मूल कारक क्या है? अर्थव्यवस्था। अच्छा, अर्थव्यवस्था को आप कह सकते हैं पॉलिटिकल इकोनॉमी, आप अर्थव्यवस्था को राजनीतिक अर्थव्यवस्था कह लीजिए। तो हीगल ये मानता है कि जो चेतना है, विचार है, वो समाज को निर्धारित करता है। उसमें भौतिक परिस्थितियाँ कुछ भी हो सकती हैं, उसमें सारे भौतिक जगत, सारे भौतिक पदार्थ। मार्क्स ने कहा नहीं नहीं, ऐसा होता है, जो भौतिक परिस्थितियां हैं वो विचारों को निर्धारित करती हैं। और इसलिए मार्क्स कहा करता था कि दुनिया विचारों की बात करती है, मैं तो वैज्ञानिक हूँ। मार्क्स का दावा था कि मैं तो वैज्ञानिक हूँ, और वैज्ञानिक क्यों हूँ? क्योंकि मैं इकोनॉमी को देखता हूँ, मैं उत्पादन के साधन को देखता हूँ, उत्पादन के संबंध को देखता हूँ। विचारधारा, विचारधारा का मतलब विचारों का समुच्चय। विचारधारा का मतलब होता है एक ही चीज़ को देखने के तमाम नजरिया। विचारधारा का मतलब है कि अब कोई कहेगा कि गरीबी है, कोई कहेगा नहीं नहीं गरीबी है तो व्यक्ति उसके लिए खुद उत्तरदायी है, कोई कहेगा नहीं कोई अमीर है तो अपनी प्रतिभा का कारण है। तो ये विचारों का अंतर है। एक ही चीज़ को देखने के नज़रिए अलग अलग हो सकते हैं, विचारधारा है। मार्क्स कहता है इस बात का अंतर कहाँ है भाई? इकोनॉमी है, उत्पादन के साधन है, उत्पादन के संबंध है, तो मार्क्स कहता है मैं विचारधारा देखने की आवश्यकता ही नहीं है। तो विचारधारा क्या है? धर्म है। विचारधारा क्या है? राज्य है। ये सब क्या है? ये तो स्वतंत्रता, अधिकार, ये सब विचारधारा ही तो है। और विचारधारा की आवश्यकता हमेशा वर्ग विभाजित समाज में होती है। जहाँ समाज में गरीबी है वहीं तो नारा देंगे गरीबी हटा देंगे, जहाँ समाज में समस्या है वहीं तो आप कहेंगे अच्छे दिन आएंगे, जहाँ अच्छे ही दिन है तो वहाँ लोगों को ये विश्वास कैसे देंगे? इसे मार्क्स ने इस बात को फिर पलटा, ग्रामस्की ने फिर चेंज किया। ग्रामस्की ने कहा नहीं, ग्रामस्की के आप याद दिला दें, मार्क्स के पूरे विश्लेषण का केंद्र क्या है? अर्थव्यवस्था। हमने पहले बता दिया, मार्क्स ने दास कैपिटल में, मार्क्स की सारी रचनाएं आप देख लीजिए, राज्य के बारे में, सरकार के बारे में, अधिकार के बारे में, लोकतंत्र के बारे में, उसका कोई चिंतन नहीं है। वो दो दो चार चार लाइन कह के आगे निकल जाता है। मूल उसका चिंतन कहाँ है? इकोनॉमी पर। तो मार्क्स का चिंतन केंद्र क्या है? बेस। मार्क्स के चिंतन का मूल केंद्र क्या है? बेस।
अब अगर ग्रामस्की से आप पूछेंगे बेस का मतलब क्या होगा, ग्रामस्की का नहीं, बेस तो हमारे लिए भी अर्थव्यवस्था है। अगर कोई मार्क्सवादी होगा तो पूंजीवाद के खिलाफ जाएगा। बेस तो अर्थव्यवस्था ग्रामस्की के लिए भी है, लेकिन ग्रामस्की के पूरे चिंतन में बेस का कोई उल्लेख नहीं है। उत्पादन के साधन, उत्पादन के संबंध, अतिरिक्त मूल्य, यहाँ पे ग्रामस्की किसी चिंतन में बेस का उल्लेख ही नहीं है। ग्रामस्की का केंद्र कहाँ पर है? राज्य पर, नागरिक समाज पर। उसने कहा राज्य के भी पार्ट हैं, नागरिक समाज है, और नागरिक समाज पर तो उसने व्यापक व्याख्या कर दी। तो ग्रामस्की के चिंतन में कहीं इस बात का उल्लेख नहीं कि उत्पादन के साधन क्या है, उत्पादन के संबंध क्या है, अतिरिक्त मूल्य क्या है, पूंजीवाद की समस्या क्या है। तो शायद ग्रामस्की ने ये मान लिया होगा कि जो मार्क्स ने कहा था वही है। मार्क्सवादी होने के नाते हम ये मान लें कि जो भी मार्क्स ने कहा ग्रामस्की की इकॉनमी वही है, लेकिन हकीकत का मुद्दा ये है ग्रामस्की के चिंतन में बेसिक यानी बेस की बात नहीं है, ग्रामस्की के चिंतन में सुपर स्ट्रक्चर का मामला है। यानी यहाँ पे उपमा दी गई है, जैसे भवन की हमने उपमा दे दिया, बेस एंड सुपर स्ट्रक्चर एक उपमा है। समाज को एक, एक, एक मकान के रूप में समझ लीजिए, तो मकान की नींव क्या है? मार्क्स आ रहा इकोनॉमी। उस मकान की नींव है इकोनॉमी, उत्पादन के साधन, उत्पादन के संबंध, उसके बाद ऊपरी भाग मकान का आता है। ग्रामस्की ने कहा नहीं नहीं, नींव तो इकोनॉमी है ही है, लेकिन पूंजीवाद का जो ऊपर वाला स्वरूप है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। यही मार्क्स और ग्रामस्की के चिंतन में मूल अंतर आ जाता है। अब ग्रामस्की चिंतन बड़ा छोटा सा है, बड़ा सामान्य सा है। एक बार आईएएस मेंस में पूछा गया था ग्रामस्की के नागरिक समाज का विचार बताइए, वही लिखना है। फिर एक बार पूछा गया था क्या ग्रामस्की सुपर स्ट्रक्चर का बताने वाला विद्वान है, घूम फिर के बात वहीं आ गई। ग्रामस्की के चिंतन कहाँ पे आ रहा है? सुपर स्ट्रक्चर पर। ग्रामस्की चिंतन में राज्य नागरिक समाज के बारे में चीजें लिखी गई हैं, और फिर उसने कह दिया विचार कैसे फैलाया जाए, चेतना कैसे फैलाई जाए, ये ग्रामस्की का विचार है। लेकिन अब फिर अब ये ये मत मतांतर है। आप कहेंगे कि लेकिन मार्क्स को हमने बताया था, मार्क्स का विचार इतना सरलीकृत तो नहीं है कि बेस निर्धारित कर देगी सुपर स्ट्रक्चर को, उसका विचार द्वंद्वात्मक है। लेकिन एक सामान्य मार्क्स की समझ रखें तो, क्योंकि सामान्य मार्क्स की समझ क्या रखी गई कि भौतिक परिस्थितियां ही अधिरचना को प्रभावित करती हैं। तो ग्रामस्की को लिखने में हम इतनी बात लिखेंगे, निष्कर्ष में उसे हम कह सकते हैं, निष्कर्ष में बात हम कह सकते हैं। तो ग्रामस्की अपने आप को मार्क्सवादी कहता है, लेकिन कहता है नहीं नहीं, यूरोप की परिस्थितियां अलग हैं, अमेरिका की परिस्थितियां अलग हैं, वो लेनिन वाला तरीका यहीं चलने है, यहाँ पे कारगर नहीं होगा। ग्रामस्की और मार्क्स में कहाँ फर्क है, इसी बात को अगर हम सामान्य शब्द में कह दें तो अगर कोई क्लास में तो दुखी दिख रहा है तो मार्क्स से पूछा जाएगा भाई क्या कारण है, तो मार्क्स कहेगा एटीएम गड़बड़ है। लेकिन अगर ग्रामस्की से पूछा जाएगा कि क्या कारण है, तो कहेगा सुबह सुबह ताऊ का फोन आ गया, ताऊ ने ठांस दिया इसको जबरदस्त तरीके से। ताऊ ने पूछा क्या कर रहे हो, तो पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई में रिजल्ट अभी तक कुछ हुआ नहीं, खाली पैसा बर्बाद कर रहे हो तुम। प्रभाव विचारों का है। अगर ताऊ ने ठांसने पर आप दुखी हो गए, एटीएम में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि उस ठांसने के बाद ताऊ ने एटीएम का अमाउंट डबल कर दिया, उनका पैसा रखो, लेकिन ऐसे तुम्हें काम करना है। विचारों का प्रभाव है, यानी दिमाग से शरीर प्रभावित हो रहा है या पेट से दिमाग? आधार क्या है? अगर इस शरीर को ही मकान मान लें, ऊपर से नीचे हम प्रभावित होते हैं, नीचे से ऊपर? नहीं नहीं सही है भाई, नीचे से ऊपर मार्क्स, ऊपर से नीचे ग्रामस्की, ऊपर से नीचे ग्रामस्की। तो ग्रामस्की क्या कहेगा? An idea can change the life, an idea can change the life. लेकिन मार्क्स क्या कहेगा? Bread and butter can change the life. यही अंतर है।